नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम सब देखेंगे रीजनिंग का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर डायरेक्शन टेस्ट। ये वीडियो सभी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन और यूपीएससी तथा बैंकिंग सर्विसेज के लिए भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर रीजनिंग का क्वेश्चन पूछा जाए तो डायरेक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर हो जाता है। इसे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ मैं Rohit वर्मा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम क्वेश्चन पर जाएं उससे पहले कुछ बेसिक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करते हैं कि आखिर डायरेक्शंस होते क्या हैं। ठीक है, आप नॉर्मली अगर देखेंगे तो कुल चार दिशाएं होती हैं। कुल कितनी दिशाएं होती हैं? चार दिशाएं होती हैं। मान लीजिए आप कहीं सेंटर पर खड़े हैं तो आपके जो राइट साइड में होगा उसे क्या बोलेंगे? ईस्ट बोलेंगे। और जो लेफ्ट साइड में होगा उसे वेस्ट यानी कि पश्चिम बोलेंगे। और आपके सामने आपके सामने नॉर्थ होगा और आपके पीछे साउथ होगा। ठीक है, ये चार बेसिक जो मेन डायरेक्शंस हैं, मुख्य दिशाएं हैं। लेकिन नॉर्थ और ईस्ट के बीच में भी एक दिशा हम पढ़ते हैं रीजनिंग में, जिसे क्या बोलते हैं? नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं। इसी तरीके से साउथ और ईस्ट के बीच में साउथ ईस्ट हो जाएगा, साउथ और वेस्ट के बीच में साउथ वेस्ट हो जाएगा, और नॉर्थ और वेस्ट के बीच में नॉर्थ वेस्ट हो जाएगा। ठीक है, यानी कि अगर हम रीजनिंग की बात करें तो कुल हमें आठ डायरेक्शंस के बारे में पढ़ना होता है। ठीक है, तो ये हो गया बेसिक दिशाओं के बारे में। इसके बाद हम बात करते हैं पाइथागोरियन थ्योरम। बहुत ही इम्पोर्टेंट हो जाता है जब हम डायरेक्शन चैप्टर पढ़ते हैं रीजनिंग का कि पाइथागोरियन थ्योरम होता क्या है, पाइथागोरस जो फार्मूला होता होता क्या है। ठीक है, पाइथागोरियन थ्योरम कहता है कि A square plus B square is equal to is equal to C square. ठीक है, तो इसमें ए क्या है, बी क्या है और सी क्या है हम समझते हैं। ठीक है, अगर हम इसे परपेंडिकुलर को ए मानते हैं, बेस को बी मानते हैं और हाइपोटेनस को सी मानते हैं, यानी कि लंब ए हो गया, आधार बी हो गया और कर्ण सी हो गया, तब A square plus B square is equal to C square होगा। जैसे मान लेते हैं लंब का मान या वैल्यू दी गई है तीन, तीन मीटर और आधार की वैल्यू दी गई है चार मीटर, तो ये कर्ण यानी कि हाइपोटेनस की वैल्यू कितना आएगा वो हम इस फार्मूले के माध्यम से निकाल सकते हैं। इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है डायरेक्शन चैप्टर में, तो इसे हम समझते हैं। जैसे तीन का square, three square plus four square is equal to C square, तो C square is equal to nine plus sixteen, C square is equal to twenty five.
तो c is equal to कितना हो जाएगा, अंडर रूट ट्वेंटी फाइव यानी कि फाइव। तो यहाँ पर c का मान कितना आ जाएगा, पाँच। इस तरीके से आप इस फार्मूले के माध्यम से इसे निकाल सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा यूज होगा इसका, आगे हम समझेंगे क्वेश्चन में, ठीक है। आगे समझते हैं, देखिए लेफ्ट एंड राइट, यानी कि बहुत बार आपको हर क्वेश्चन में डायरेक्शन के लगभग हर क्वेश्चन में आपको मिलेगा कि लेफ्ट राइट ये शब्द आपको सुनने को मिलेंगे। तो डायरेक्शन में हम इन्हें कैसे यूज करते हैं समझते हैं। जैसे मान लीजिए आप यहाँ सेंटर में खड़े हैं और आपका जो फेस है नॉर्थ डायरेक्शन में है, फेस है आपका नॉर्थ डायरेक्शन में है, और आपको बोला जाए कि भाई दाहिने मुड़ जाओ, यानी कि टेक अ राइट, ठीक है, तब आपका मुख किधर हो जाएगा, पूर्व दिशा में, ईस्ट डायरेक्शन में, ठीक है। देखिए तो आपने क्या किया, क्लॉकवाइज कितना 90 डिग्री, क्लॉकवाइज 90 डिग्री मूव किए हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब भी आपको राइट मुड़ने को बोला जाएगा तो आपको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मुड़ना है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और फिर अगर वहीं बात करें, आपका मुख नॉर्थ डायरेक्शन में है और आपसे बोला जाए कि टेक अ लेफ्ट, यानी कि बाएं मुड़ जाओ, एक बार बाएं मुड़ जाओ, तब आपका मुख किधर हो जाएगा, पश्चिम दिशा में हो जाएगा। तो लेफ्ट का मतलब क्या हो गया, anti clockwise, anti clockwise, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज। इतना बात समझ में आ गया। तो जब भी राइट की बात होगी तो क्लॉकवाइज और लेफ्ट की बात होगी तो एंटी क्लॉकवाइज। हिंदी में इसे क्या बोलते हैं, राइट को दक्षिणावर्त और लेफ्ट को वामावर्त बोलते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद समझते हैं relationship between left and right. तो क्या संबंध होता है, अंतर संबंध होता है, इसे हम समझते हैं। देखिए बहुत ध्यान से ये कॉन्सेप्ट अगर आप समझ लेंगे तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आप सेकंड में भी लगा सकते हैं। कैसे, देखिए मान लीजिए किसी व्यक्ति का मुख उत्तर दिशा में है और उसे बोला जाए कि एक बार दाएं मुड़ जाओ, तो एक बार दाएं मुड़ के वो कहाँ पहुंच जाएगा, पूर्व दिशा में। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक दायां, एक दायां बराबर नब्बे डिग्री क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज। बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब अगर बोला जाए कि दो बार दाएं मुड़ जाओ, ठीक है, नॉर्थ डायरेक्शन में उसका मुख है और बोला जाए कि दो बार दाएं मुड़ जाओ, तो पहली बार में तो वो कहाँ पहुँच गया, ईस्ट में, दोबारा कहाँ, कहाँ पहुँच जाएगा, साउथ में। इसका मतलब क्या हुआ कि दो दायां, दो दायां बराबर 180 डिग्री या पीछे, पीछे मतलब कैसे? वो नॉर्थ में था, कहाँ पहुँच गया? साउथ में। अगर ईस्ट में होता तो कहाँ पहुँच जाता? वेस्ट में। वेस्ट में होता तो कहाँ पहुँच जाता? ईस्ट में। साउथ में होता तो कहाँ पहुँच जाता? नॉर्थ में। बात क्लियर हो रही? यानी कि दो बार अगर दाएँ मुड़ने को बोला जाए तो व्यक्ति का मुख जो हो जाता है वो पीछे हो जाता है। ठीक है, चलिए इसके बाद फिर बोला जाए कि तीन बार दाएँ मुड़ो, तीन बार दाएँ मुड़ो, तो नॉर्थ से ईस्ट पहुंचा, ईस्ट से साउथ पहुंचा और साउथ से कहाँ पहुंच जाएगा? वेस्ट। ठीक है, तीन बार में नॉर्थ से वेस्ट पहुंच जाएगा। लेकिन हम अगर उल्टी तरफ से देखें, ठीक है, यानी कि इधर से देखें, तो वो एक बार में ही पहुंच सकता है। ठीक है, अगर हम लेफ्ट साइड से पहुंचना चाहें, जहां पर वो तीन बार में राइट साइड से पहुंचा है, तो वहां पर एक बार में ही पहुंच सकता है। तो हम कह सकते हैं कि तीन दायां, तीन दायां बराबर एक बायां। बात समझ में आ रही ना? ये होता है relationship between left and right, यानी कि तीन दायां बराबर क्या हो जाएगा? एक बायां। बात समझ में आ रही है? तो इसी तरीके से चार दायां बराबर क्या हो जाएगा? चार दाएं में तो फिर से वो नॉर्थ डायरेक्शन में ही हो जाएगा। इसका मतलब क्या हो गया? चार दायां बराबर जीरो डिग्री, चार दायां बराबर जीरो डिग्री। ये हम बेसिक समझ रहे हैं। अगर ये हम समझ गए अच्छे से तो फिर हमें कोई दिक्कत नहीं होगी किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने में डायरेक्शन चैप्टर से। ठीक है, इसके बाद फिर आता है बाएं की बात। ठीक है, बाएं में अगर यहाँ से बोला जाए कि आप एक लेफ्ट लीजिए, एक बार बाएं मुड़िए, तो आप कहाँ हो जाएंगे? पश्चिम। यानी कि क्या हो गया? एक बायां, एक बायां बराबर 90 degree anti clock, 90 degree anti clockwise. इसी तरीके से दो बायां, दो बायां बराबर कहाँ हो जाएगा? 180 डिग्री या पीछे। ठीक है, अब देखिए तो दो दायां या दो बायां दोनों का मतलब सेम होता है, चाहे आप दाएं से जाएं तब भी वहीं पहुंचेंगे, ठीक है, या फिर बाएं से जाएं तब भी वहीं पहुंचेंगे। बात समझ में आ रही है? यानी कि टू राइट और to left is equal to 180 degree और बैक। ठीक है, यानी कि 180 डिग्री या पीछे। इतनी बात क्लियर हुई? ठीक है, अब देखते हैं तीन बार में हम कहाँ पहुँचेंगे। तीन बार में, एक बार में तो वेस्ट पहुँच गए, दो बार में साउथ पहुँच गए, तीन बार में कहाँ पहुँच जाएंगे? ईस्ट डायरेक्शन में पहुँच जाएंगे। ठीक है, लेकिन अगर हम वहीं उल्टी दिशा से आए, यानी कि राइट साइड से आए, तो एक बार में ही पहुंच जाएंगे ईस्ट डायरेक्शन में। ठीक है, तो we can say कि three left is equal to one right. बात समझ में आ रही है? यानी कि तीन बायां बराबर एक दायां।
इसके बाद अगर हम चार बायां देखें, चार बार लेफ्ट हो जाए तो फिर से हम नॉर्थ डायरेक्शन में ही पहुंच जाएंगे। तो चार बायां या चार दायां, फोर लेफ्ट और four right is equal to zero degree, यानी कि वहीं के वहीं उसी दिशा में आपका मुख रहेगा। इतनी बात क्लियर हो गई। चलिए तो फिर हम आगे बढ़ते हैं, एक कॉन्सेप्ट और समझते हैं, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट हम और समझ लेते हैं, वो क्या है। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति का मुख, किसी व्यक्ति का मुख उत्तर दिशा में है, ठीक है, और उससे बोला जाए कि भाई एक बार दाहिने मुड़ जाओ, तो उसका मुख किधर हो जाएगा, ईस्ट डायरेक्शन में, दाहिने यानी कि 90 डिग्री क्लॉकवाइज, तो उसका मुख किधर हो जाएगा, नॉर्थ टू ईस्ट, ठीक है। लेकिन फिर से यहीं बोला जाए कि भाई एक बार बाएं मुड़ जाओ, फिर से एक बार बाएं मुड़ जाओ, तो फिर से वो वापस कहाँ पहुंच जाएगा, नॉर्थ डायरेक्शन में, ईस्ट टू नॉर्थ फिर से पहुंच जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि एक दायां प्लस एक बायां, इसका भी मान कितना होगा, जीरो डिग्री, ठीक है। यानी कि एक बार दाएं मुड़े और एक बार बाएं मुड़े तो फिर से वो सेम डायरेक्शन में फेस करेगा, ठीक है। अब अगर एक बार दायां और एक बार बायां बराबर जीरो डिग्री हो सकता है तो सौ बार दायां प्लस सौ बार बायां भी जीरो डिग्री ही होगा, ठीक है। यानी कि हर एक से एक कटता जाएगा। बात समझ में आ रही? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसे आप हमेशा दिमाग में रखिएगा। तो चलिए आप क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए क्वेश्चन है, मोहन अपने घर से उत्तर दिशा की ओर पाँच किलोमीटर चलकर बाएं मुड़ा तथा चार किलोमीटर चला, वह पुनः बाएं मुड़ा और आठ किलोमीटर चलकर मंदिर पहुंच गया, ठीक है। मंदिर सॉरी मोहन के घर तथा मंदिर के बीच कितनी दूरी है, ठीक है। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। एक हम सेंटर पॉइंट मानते हैं कि जहां से आपको चलना स्टार्ट करना, ठीक है, कहीं भी आप मान सकते हैं। मान लीजिए यहाँ से आप मोहन चलना स्टार्ट करता है और ये उसका घर है, ठीक है, होम है। तो यहाँ से अगर चलना स्टार्ट कर रहा तो क्या कह रहा है कि उत्तर दिशा की ओर, उत्तर दिशा यानी कि ऊपर या फिर सामने, ठीक है। तो कितना किलोमीटर चल रहा है, पाँच किलोमीटर। तो उत्तर दिशा की ओर कितना चला, पाँच किलोमीटर। अब एक चीज़ और ध्यान रखिएगा कि जब भी बोला जाए कि कोई व्यक्ति एक किलोमीटर चला, मान लेते हैं पूर्व दिशा में एक किलोमीटर चला, फिर बोला जाए कि दाहिने मुड़कर पाँच किलोमीटर चला, दाहिने मुड़कर पाँच किलोमीटर चला, ठीक है। तो ये जो दाहिने मुड़कर फिर पाँच किलोमीटर चला है, ये एक की तुलना में पाँच दिखना चाहिए, ठीक है। ये नहीं कि आप एक किलोमीटर चला, फिर पाँच किलोमीटर उससे भी छोटा बना दिए, तो आपका क्वेश्चन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तुलनात्मक रूप से एक लगभग दिखना चाहिए आपको, बिल्कुल स्केल लेके उसको नापना भी नहीं है, बस एक लगना चाहिए कि हाँ अगर ये पाँच है तो ये चार है, उससे थोड़ा सा छोटा दिखना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखना है, नहीं तो डायरेक्शन में आप क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा गलत करेंगे और, और आपको समझ में भी नहीं आएगा कि क्यों गलत हो रहा है, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है आगे, उत्तर दिशा की ओर पाँच किलोमीटर चलकर बाएं मुड़ा, बाएं मुड़ा यानी कि एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो उत्तर से बाएं किधर हो जाएगा, पश्चिम दिशा में, वेस्ट डायरेक्शन में। बाएं मुड़ा तथा चार किलोमीटर चला, ठीक है। अब जब भी यहाँ से चार किलोमीटर बनाएंगे तो इस जो पाँच हम पहले बनाए हैं उससे थोड़ा सा छोटा बनाएंगे, ठीक है, थोड़ा सा छोटा बनाएंगे। एक लगभग लगना चाहिए कि हाँ चलो भाई ये पाँच है तो दूसरा चार है, ठीक है। इसके बाद क्या कह रहा है, वह पुनः बाएं मुड़ा, वह पुनः बाएं मुड़ा और आठ किलोमीटर चलकर मंदिर पहुंच गया। अब अगर यहाँ से पुनः बाएं मुड़ेगा यानी कि एंटी क्लॉकवाइज मुड़ेगा तो किधर हो जाएगा उसका मुख, साउथ डायरेक्शन में। तो साउथ डायरेक्शन में वो आठ किलोमीटर चला, ठीक है। तो पाँच तो यहाँ तक हो जाएगा, इसके बाद तीन किलोमीटर और, तो ये कितना हो गया, आठ किलोमीटर। अब ये टेम्पल है, मंदिर है, पूछ रहा है इस मंदिर से जो इसका घर है ये, ये कितनी दूरी पर है, ठीक है। मोहन के घर तथा मंदिर के बीच कितनी दूरी है। तो यहाँ पर आप पाइथागोरियन थ्योरम लगा सकते हैं, पाइथागोरस का फार्मूला लगा सकते हैं। कैसे, देखिए, अगर हम यहाँ पर इसे देखेंगे ध्यान से तो ये एक त्रिभुज बन रहा है, कौन सा, समकोण त्रिभुज, ठीक है। यहाँ पर 90 डिग्री एंगल बन रहा है, ठीक है। तो अगर हम इसे परपेंडिकुलर मान लें, ठीक है, इसे और इसे बेस मान लें, तो ये क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस हो जाएगा। और आपको पता है कि A square plus B square is equal to C square, ठीक है। अब बस क्या करना है, ए और बी की वैल्यू पहले फाइंड करना है। कैसे करेंगे, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। देखिए, आपने एक चीज़ पढ़ा होगा कि दो समानांतर रेखाओं के बीच दूरी जो होती हमेशा बराबर होती है, ठीक है। यानी कि ये रेखा और ये रेखा के बीच दूरी ये जो है हर जगह क्या होगी, बराबर होगी। अगर ये चार किलोमीटर है, ठीक है, तो ये भी कितना हो जाएगा, चार किलोमीटर, यानी कि एक की वैल्यू तो मिल गई हमें चार किलोमीटर। इतनी बात क्लियर है।
इसी तरीके से इस समानांतर रेखा की भी बात करें तो इनके बीच की भी दूरी हर जगह क्या होगी, बराबर होगी। तो अगर ये पाँच किलोमीटर यहाँ पर है तो यहाँ भी कितना हो जाएगा, पाँच किलोमीटर ही होगा, ठीक है। यानी कि ये भी कितना हो जाएगा, पाँच किलोमीटर, यहाँ भी पाँच किलोमीटर हो जाएगा। अब टोटल ये कितना है, आठ किलोमीटर, जिसमें यहाँ से लेकर यहाँ तक कितना हो गया, पाँच हो गया। तो जो बचेगा ये कितना बचेगा, तीन किलोमीटर। तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई, तीन किलोमीटर, ठीक है। तो एक तीन आ गया, एक चार आ गया, आपको सी की वैल्यू ज्ञात करनी है, निकालना है, ठीक है। तो आप आराम से निकाल सकते हैं, तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर बराबर सी का स्क्वायर, ठीक है। तो तीन का स्क्वायर नौ हो जाएगा और चार का स्क्वायर सोलह, तो सोलह और नौ पच्चीस बराबर सी का स्क्वायर, तो सी की वैल्यू कितना आ जाएगी, पाँच, ठीक है। तो पाँच किलोमीटर उस, उसके घर और मंदिर के बीच की दूरी होगी, ठीक है। I hope clear हो गया होगा क्वेश्चन, ठीक है। एक क्वेश्चन और देखते हैं। एक आदमी का मुख उत्तर दिशा की ओर है, किस दिशा में है, उत्तर दिशा की ओर है। यदि वह तीन बार दाएँ मुड़ता है, ध्यान से देखिएगा, तीन बार <clears throat> sorry तीन बार दाएँ मुड़ता है तथा दो बार बाएँ मुड़ता है, वह पुनः दो बार दाएँ मुड़ता है तथा सात बार बाएँ मुड़ता है, अंत में उसका मुख किस दिशा की ओर होगा, ठीक है। इसमें कौन सा कॉन्सेप्ट यूज होगा, one right plus one left is equal to zero, ठीक है। यानी कि सभी राइट को एक साथ करते हैं और सभी लेफ्ट को एक साथ करते हैं। कैसे, देखिए स्टार्टिंग में क्या है, तीन बार दाएँ मुड़ता है तो थ्री राइट, ठीक है, प्लस यहाँ पर फिर से है दो बार दाएँ मुड़ता है तो टू राइट, तो टोटल कितना हो गया, फाइव राइट, पाँच बार दायां हो गया। इसके बाद दो बार बाएँ मुड़ता है और लास्ट में सात बार दाएँ मुड़ता है, यानी कि two left plus seven left is equal to कितना, नाइन लेफ्ट। तो पाँच बार दाएँ मुड़ा है और नौ बार बाएँ मुड़ा है, तो इस पाँच बार दाएँ से इसका पाँच बार बायां, ये तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो five right plus five left, ये इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बचेगा कितना, फोर लेफ्ट, बचेगा कितना, फोर लेफ्ट। और आपको पता है चार दायां या चार बायां उसकी भी वैल्यू क्या होती है, जीरो। तो आपका आंसर बहुत ही आसानी से मिल गया। उसका अंत में उसका मुख किधर होगा, उत्तर दिशा में ही होगा, ठीक है। यानी कि किधर भी मुड़ने की ज़रूरत नहीं है। I hope ये बहुत ही अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति उत्तर दिशा में मुख करके खड़ा है, यदि वह 135 डिग्री दाएँ मुड़ता है और 90 डिग्री बाएँ मुड़ता है, वह पुनः 135 डिग्री दाएँ मुड़ता है और 90 डिग्री बाएँ मुड़ता है। यही प्रक्रिया वह 10 बार, कुल 10 बार दोहराता है। अंत में उसका मुख यानी कि व्यक्ति का मुख किस दिशा की ओर होगा, ठीक है। सेम कॉन्सेप्ट इसमें भी यूज करेंगे, यानी कि अगर one right plus one left is equal to zero, तो one degree right plus one degree left is equal to zero, ये भी सही होगा, ठीक है। तो हम जितने भी राइट डायरेक्शन में जितना डिग्री मुड़ा है उसे एक साथ कर सकते हैं और लेफ्ट डायरेक्शन में जितना डिग्री मुड़ा है उसे एक साथ कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे करेंगे, देखिए, आपको सबसे पहले 10 बार जो दाएँ मुड़ा है 135 डिग्री, 135 गुणे 10 कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, कुल 1350 डिग्री वो दाएँ मुड़ा है, ठीक है। इसके बाद 90 डिग्री बाएँ मुड़ता है एक बार में, कुल 10 बार, यानी कि 90 गुणे 10 तो 900 बाएँ मुड़ेगा, ठीक है। 1350 दाएँ और 900 बाएँ, क्लियर है। तो अभी क्या बचा, इस 900 से यानी कि 900 डिग्री लेफ्ट से 900 डिग्री राइट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा कितना, 450 डिग्री राइट, ठीक है, 450 डिग्री राइट बचेगा। बात क्लियर हो रही है। अब इसमें से हम 360 डिग्री घटा सकते हैं। कैसे, ये 360 यानी कि पूरा एक चक्कर अगर हम इसमें से निकाल देंगे 450 में से, ठीक है, क्योंकि 360 डिग्री की वैल्यू भी क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है, ठीक है। तो हम फिर से इसमें से 360 डिग्री घटा सकते हैं। जब भी हम 360 डिग्री 450 से घटाएंगे तो कितना बचेगा, <clears throat> 90 degree, 90 degree right, ठीक है। तो अब हमें फाइनल मिल गया कि व्यक्ति का मुख उत्तर दिशा की ओर था और उसे 90 डिग्री दाएँ मुड़ना है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ईस्ट डायरेक्शन, ठीक है, यानी कि पूर्व दिशा। I hope clear हो गया होगा ये कॉन्सेप्ट भी। तो इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।